हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके साथ बहुत ही मशहूर world wide famous Bihari thekua की recipe लेकर आई हूँ। ये पूरे वर्ल्ड में बहुत ही मशहूर है। तो बिल्कुल ही पारंपरिक स्टाइल से बिना सांचे के हम किस तरह से घर में thekua बना सकते हैं, वो भी बिहारी स्टाइल, बहुत ही क्रिस्पी और यम्मी और डिलीशियस। तो देखिए, आप देख सकते हैं बिना सांचे के ही कितना अच्छा इसमें डिज़ाइन भी आया है। तो इस ठेकुए को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हाफ के जी गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा बहुत मैदा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल ही बिहारी स्टाइल से इसे बनाया है, इसलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ गेहूं का आटा यूज़ किया है। और साथ ही मैंने यहाँ पे तीन चम्मच सूजी लिया है। सूजी डालने से thekua जो है बहुत ही क्रिस्पी होगा और ये लंबे समय तक क्रिस्पी रहेगा, तो इसे ज़रूर डालिए। और साथ ही मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नारियल चॉप करके डाला है और छुआरा ड्राई डेट्स इसे भी मैंने चॉप करके डाला है। बस ये दो ही नट्स मैं इसमें ऐड करूँगी। और मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हरी इलायची का पाउडर लिया है। चार से पाँच हरी इलायची को लेकर आप उसका पाउडर बना लीजिए। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे सौंफ यूज़ किया है। सौंफ बिल्कुल ही ताज़ा होना चाहिए। और डेढ़ सौ ग्राम मैंने यहाँ पे ब्राउन शुगर लिया है। ये बहुत ही आसानी के साथ बाज़ार में अवेलेबल होता है। आप चाहें तो इसकी जगह पे गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ पे चार चम्मच यानी कि पचास ग्राम के करीब वाइट शुगर लिया है। इसे मैं बिल्कुल ही ग्राइंड नहीं करूँगी, इसका पाउडर मैंने नहीं बनाया है, बस इसे मैं इसी तरह से खड़ा खड़ा ही डालूँगी। और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे नमक लिया है। तो नमक ज़रूर आप ऐड कीजिए, ये मीठा को बैलेंस करता है और खाने में भी आपको अच्छा लगेगा। और देसी घी मैंने यहाँ पे सौ ग्राम लिया है। इसे बिल्कुल ही मेल्ट करके डालेंगे और ये हल्का सुसुम होना चाहिए। तो अब हम इसे अच्छे से खूब बढ़िया तरीके से इस तरह से हाथ से मिलाएंगे, मसल मसल कर, जितना अच्छे तरीके से कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए इसे हम मसल मसल कर इस तरह से मिलाएंगे। और इस तरह से ये मुट्ठियाँ बननी चाहिए। अगर आपके आटे की मुट्ठियाँ नहीं बन रही हैं तो थोड़ा सा बहुत आप और भी घी इसमें ऐड कर सकते हैं। और हल्का हल्का पानी डालकर हम इसे बहुत ही टाइट सा इसका आटा लगाएंगे, बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से हम मिला मिला कर टाइट सा बिल्कुल आटा मैंने इसका लगा लिया है। अब पाँच से छः मिनट के लिए इसे हम साइड में रख देंगे और उसके बाद थोड़े थोड़े पोर्शन लेकर इसका हम शेप बनाएंगे। तो इस तरह से बिना सांचे के ही हम एक से एक डिज़ाइन बना सकते हैं। तो आज मैं आपको सिर्फ और सिर्फ चाकू की मदद से डिज़ाइन बनाकर दिखाऊंगी। तो इस तरह से मैंने इसे फ्लैट किया और फिर हम चाकू लेंगे। इस तरह से आप जिस तरह का भी डिज़ाइन चाहे बना सकते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है कि सांचा ही होना चाहिए, बिना सांचे के भी हम एक से एक डिज़ाइन बना सकते हैं ठेकुए की। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा एक डिज़ाइन रेडी हो गया है thekua का।
ये बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी होता है, इतना ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी लगता है। आप इसे शाम के टाइम में या फिर मॉर्निंग में भी बिस्किट की जगह पे भी खा सकते हैं। तो इस तरह से अब हम दूसरा शेप बनाएंगे। इस तरह से थोड़ा सा मैंने इसे उंगलियों से प्रेस करके इस तरह का डिज़ाइन दिया है और अब चाकू से इस तरह से हम इसमें डिज़ाइन दे देंगे। तो देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी सांचे की ज़रूरत नहीं है, बिना सांचे के ही एक से एक डिज़ाइन thekua के बनकर रेडी हो रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त। देखिए हमारा बहुत सारा thekua रेडी हो चुका है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने पहले से ही फ्राई पैन में तेल को हाई फ्लेम पे गर्म कर लिया था और उसके बाद thekua डालने के टाइम में मैंने फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखा है, मतलब धीमी आंच पे ही हम thekua को फ्राई करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। अगर हम तेज़ आंच पे इसे फ्राई करेंगे तो thekua जो है ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा और ठीक से ये पकेगा भी नहीं और वो मज़ा नहीं आएगा जो कि thekua का होना चाहिए। तो इसे हम बिल्कुल ही धीमी आंच पे फ्राई करेंगे, उलट पुलट करते जाएंगे। फ्रेंड्स, आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जो भी recipe डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप मेरे recipe का मज़ा ले सकें। आपको आज के thekua की recipe मेरी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त एक से एक डिज़ाइन बिना सांचे के ही मैंने thekua का रेडी कर लिया है। तो इस फेस्टिवल या फिर किसी ओकेज़न पे या आप कहीं जा रहे हैं किसी के यहाँ घर पे, तो ये आप संदेशा भी लेकर जा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त हेल्दी, बिल्कुल ही हेल्दी है ये। तो इस recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। एक नई recipe के साथ दोबारा से हाजिर होंगी।